नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पे। दोस्तों, आप सभी ने देखा होगा अभी हाल ही में बालासोर में किस तरह से रेलवे का भयंकर एक्सीडेंट हुआ, लेकिन इसी बीच दोस्तों एक बेहद ही खतरनाक खबर निकल कर आ रही है। जी हाँ, क्या है खबर, चलिए मैं आप सभी को बताता हूँ कि किस तरह से जो दोस्तों बालासोर में रेलवे एक्सीडेंट हुआ है उसमें दोस्तों रिया भी ट्रेन में ही थी और रिया को अब तुरंत हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। और तो और दावा किया जा रहा है कि रिया की बॉडी जो है वो बहुत ही ज़्यादा डैमेज हो चुकी है इस रेल हादसे में। दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो बालासोर में एक्सीडेंट हुआ वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक था। और तो और हमने देखा किस तरह से ट्रेनों के चिथड़े उड़ गए और जो उसमें इंसान थे उनकी भी किस तरह से हालत ख़राब हुई, सैकड़ों जाने गई हैं। लेकिन अब दावा किया जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती जो कि सुशांत की गर्लफ्रेंड है वो भी उस ट्रेन में ही थी। ऐसे में रिया चक्रवर्ती की भी हालत ख़राब हो गई है और दावा किया जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती को अस्पताल ले जाया गया था, जहां पर रिया चक्रवर्ती के दोस्तों लग रहा है कि बचने के भी आसार कम ही हैं। उम्मीद करते हैं कि रिया चक्रवर्ती पूरी तरह से सुरक्षित रहेगी। दोस्तों आप सभी को पता होगा रिया चक्रवर्ती कोई और नहीं बल्कि सुशांत सिंह राजपूत की गर्लफ्रेंड है और रिया चक्रवर्ती का इस तरह से जख्मी हो जाना कहीं ना कहीं दिखाता है कि रिया चक्रवर्ती बहुत ही ज़्यादा परेशान है और रिया चक्रवर्ती के ऊपर दोस्तों ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं उसे बुरी नज़र लग गई है और इसी वजह से शायद ही सब कुछ हुआ है। उम्मीद करते हैं कि रिया चक्रवर्ती जल्द ही ठीक होगी, क्योंकि रिया चक्रवर्ती सुशांत केस की बहुत सारी जानकारियाँ जानती है। ऐसे में रिया चक्रवर्ती ही सुशांत केस का खुलासा कर सकती है। उम्मीद करते हैं कि रिया चक्रवर्ती जल्द ही ठीक होगी और सारा खुलासा करेगी और बताएगी कि सुशांत केस की सच्चाई क्या है। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।